बिहार के पुलिस महकमे में जो इन दीनों सबसी ज्यादा चर्च नाम है वो है लिपी सिंका मिशन अनन्त यानि कि आपको पता होगा कि जिस तरीके से बाहु बली बिधाय कह जाते हैं मले अनन्द सिंग को जिस तरीके से ये लेडी शिंगम लेडी आईपष अधिकारी ने उनको जिस तरीके सा आरेस्ट किया था और उनको जेल तक पहुचाने की पूरी जो कोशिज थी वो कहने कहीं पोजिटिजिव साभित हुई बात करें हगर हम IPS आधिकारी लेडी शिंगम यानि कि लीपी सिंग की तो समाने कद काठी की इस महिला आधिकारी से इलाके के अपराधी भी थर-थराते हैं खुद अनन्द सिंग जैसे बाहु बली के नाक में दम कर दिया था और उनके बाद जेल उनको भेजने में शफालोफ आई थी लीपी सिंग आखिरकार है कोन? लीपी सिंग जनता दवल्ले नितिस के पार्टिज और जदिव है उसके राज़े सबासांशत जो आर्सिपी सिंग है उनकी बेटी है आर्सिपी सिंग की पहचान नके वल जडिव नेता के सांसर के तोर पे है बलकि वो मुख्य मंत्री नितिश कुमार के निकत सहयोगी और पूरो आईस अधिकारी भी है आर्सिपी की बड़ी बेटी लिपी सिंग ने उपीसी की सिविल सर्विस परिक्षा को साल 2015 में पास किया था और आईपीस अधिकारी बनी थी लिपी सिंग को मिला था बिहार कैड़ा 2015 की शिविल सर्विस परिक्षा में लिपी सिंग को 114 रेंग मिला था 33 साल के लिपी सिंग को नालंदा जिले से पहली महिला IPS आफिसर बने का गौरो प्राप्थ हुआ बिहार के लालंदा जिले के पहचान IPS के फेक्टरी के रूप में होती है और रसिपी सिंग मूर रूप से लालंदा जिले के अस्थमा परखंड के मुस्तफा फूर गाओं के निवासी है लिपी सिंग का सपना IPS अधिकारी बनने का था जाओ उन्हें पूरा करके दिखाया है लिपी ने दिली इनवर्सी से लोग की पढ़ाई की है IPS बनने के उनका सेलेक्शन एलायड सर्विश के लिए हो गया था लिपी ने पूलिश फोर्स जोइन करने के बाद कभी पीछे मुलकर नहीं देखा उनका डंडा कानून के हिसाब से बालू माफिया और अपराधियों के खिलाफ लगतार चलता रहा है अनन सिंग के घर हुई रेड में भी टीम को लिपी सिंग की लीड कर रही थी बाड की SSP होने के नाते उन्होंने एक अवेले लगा में अपराधियों का जीनाप मुहाल कर रखा है बलके सराब, बालू, समेथ, अवेध हथियारों को करेबार पभी नकेल कसकर रखतिया था अनन सिंग के समथकों पर लिपी सिंग का कहर लगतार टूटता रहा है लिपी के बारे में कहा जाता है कि अपने अधिकारियों को आदेश देने की बजाए अधिकार्ण ऑपरेशन को खूद लिड करती है तो ये थी कहानी जो कि अगर कहा जाए तो शिंगम IPS अधिकारी हैं बिहार की लिपी सिंग अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कमेंट और शियर करना ना भूलें धान्यवाद